Jai Hind friends, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि units of water hardness. हम लोगों ने बात करी water hardness कितने टाइप्स की होती है, क्या उसके जो hardness है that is hard water है उसके क्या एडवांटेजेस, क्या डिसएडवांटेजेस और क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि हमको न्यूमेरिकल्स करने रहेंगे, hardness कैलकुलेट करना रहेगा, तो उस वक्त क्या अलग-अलग यूनिट्स में आपको hardness दी जाती है एग्जाम्स में कंफ्यूज करने के लिए। तो मैं आपको जो सारे टाइप की यूनिट्स है वो बता देता हूं और उनके बीच में रिलेशन भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आगे हम न्यूमेरिकल जब सॉल्व करेंगे तो आपको कोई भी डाउट या कंफ्यूजन ना रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पांच टाइप की यूनिट्स आपको देखने को मिलेगी, वन बाय वन करके मैं जस्ट आपको उनके बेसिक्स बता देता हूं, then conversion बताऊंगा, then फिर हम लोग आगे जैसे न्यूमेरिकल करेंगे आपके लिए काफी आसान होने वाला है। ठीक, सबसे पहली बात करेंगे फ्रेंड्स जो यूनिट्स है पार्ट्स पर मिलियन। मेरे ख्याल से आपने इसको काफी बार सुना होगा, पीपीएम जिसको हम लोग कहते हैं। अब पार्ट्स पर मिलियन का मतलब यह है कि किसी भी सब्सटेंस का एक पार्ट और नीचे हम लोग क्या करेंगे उसके एक मिलियन से डिवाइड करेंगे। जैसे कि यहाँ पर डेफिनेशन के अंदर पार्ट्स पर मिलियन की अगर बात करें किसके लिए, hardness के लिए, तो part of calcium carbonate equivalent पर, ठीक है, मतलब कि एक पार्ट में लूंगा किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, डिवाइडेड बाय मेरा रहने वाला है टेन की पावर सिक्स पार्ट्स ऑफ वाटर, समझे। तो वही यहां पर लिखा है कि एक पीपीएम बराबर होता है क्या, एक पार्ट कैल्शियम कार्बोनेट के इक्विवेलेंट के पर टेन की power six that is million parts of water, समझिएगा, ठीक है। तो एक पीपीएम को यहां पर इन्होंने इस तरह से डिफाइन किया जो कि आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर। इसमें कोई लॉजिक नहीं है, कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, जस्ट ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। सेकंड यूनिट फ्रेंड्स होने वाला है milligram per litre, that is milligram per litre. तो सिंपल सी भाषा में कहा गया है कि milligram of carbonate that is calcium carbonate equivalent hardness per litre of water, मतलब कि एक लीटर के अंदर, मानो ये एक लीटर मेरा क्या है, वन लीटर वाटर है, तो इस वन लीटर वाटर के अंदर मेरा कितना मिलीग्राम, क्या ऐसा कह सकते हूं मैं कि कितना, इसके अंदर कितना मिलीग्राम, मिलीग्राम मेरा क्या प्रेजेंट है, कैल्शियम कार्बोनेट। सिंपल सी भाषा में कि एक लीटर के अंदर कितना मिलीग्राम मेरा क्या है, मिलीग्राम मेरा कैल्शियम कार्बोनेट के इक्विवेलेंट्स प्रेजेंट है, उसी को बोल दिया गया है मिलीग्राम पर लीटर। वही यहां पर लिखा गया है कि milligram of calcium carbonate equivalent hardness per litre of water, that is one milligram per litre is equals to one milligram of calcium carbonate पर टेन की पावर सिक्स मिलीग्राम ऑफ वाटर, ऐसे भी आप कह सकते हैं, ठीक है। एक लीटर को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर दिए हैं यहाँ पर टेन की पावर सिक्स मिलीग्राम से, ठीक है। फिर वन मिलीग्राम पर लीटर को आप वन पीपीएम भी, भी कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा एग्जाम्स में क्या करेगा, कभी-कभी आपको मिलीग्राम पर लीटर दे देगा, कभी कभी पीपीएम दे देगा, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है कि वन मिलीग्राम, डेट is मैं यहाँ पर लिख देता हूं आपके लिए कि one milligram per litre is equals to मेरा होता है वन पीपीएम, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों यूनिट सेम है, मिलीग्राम पर लीटर बोलो या फिर पीपीएम बोलो, वही यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है, ठीक है। क्लियर हुआ? ठीक। ये दो यूनिट्स जो है ना फ्रेंड्स, आपको काफी ज्यादा यूज होने वाली है एग्जाम्स के अंदर, जनरली आपको यही दी जाती है, बट थोड़ा क्वेश्चन अगर कॉम्प्लिकेटेड करना हो तो जो आगे हम लोग यूनिट्स देखेंगे उसके अंदर आपको वैल्यूज दे देगा, ठीक है। बट मेजरली ऐसा होता नहीं है, बट फिर भी पॉसिबल है, क्वेश्चंस एग्जामिनर घुमाने के हिसाब से दे सकता है, क्योंकि वैरायटी मिलती नहीं है, क्या करेंगे, तो यूनिट्स में ही खेलते हैं, ठीक है। देखो अब बात करना है, इस पे थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि इस पे क्वेश्चंस थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है अगर आपको कन्वर्जन नहीं पता है। कन्वर्जन में आपको थोड़ा सा आगे चलेंगे तो सबके बीच में एक दूसरे का इंटररिलेशन बताने वाला हूं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स तीसरी यूनिट है वो है क्लर्क डिग्री, जिसको डिग्री क्लर्क से सीएल से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पर इसको बोला गया है कि grains, grains of calcium carbonate per gallon of water. देखो गैलन एक प्रकार का हमारा वॉल्यूम को मेजर करने का यूनिट है, जो कि ऐसा यूनिट नहीं है, बाहर यूज होता है, हमको इस पे ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। सिंपल सा ध्यान रखिएगा कि आपको एक गैलन के अंदर, डेट इज एक गैलन के अंदर, एक गैलन ऑफ वाटर के अंदर आपके कितने, कितने ग्रेन्स है, किसने, क्या, कितने ग्रेन्स है किसके, हमारे कैल्शियम कार्बोनेट के। मतलब कि grains of calcium carbonate divided by एक गैलन ऑफ वाटर आपको मिल जाएगा यहां से क्या, डिग्री क्लर्क। सिंपल सा इतना ध्यान में रखना है। एग्जाम में आप ये अगर आता है, आपको पूछा जाता है कि units of water hardness बताइए, तो आप ये सारी जब एक्सप्लेन करें तो ऐसे लिख देना, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, निश्चिंत रहिएगा, ठीक है। तो कहा, क्या कहा गया है कि क्लर्क डिग्री को किस तरह से रिप्रेजेंट किया है, बोला गया है कि ग्रेन्स कैल्शियम कार्बोनेट्स के एक, दैट इज एक गैलन है उसके अंदर कितने प्रेजेंट है। वही यहां पर लिखा गया है कि one degree Clark is equals to one grain of calcium carbonate per gallon of water, या फिर इसी को ऐसे भी कह दिया जाएगा कि one degree Clark is equals to one part of calcium carbonate per seventy thousand part of water. Simple सा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आपको कि आपसे बोल दिया जाएगा कि one part of, one part of calcium carbonate divided by आपको सेवेंटी थाउजेंड क्या पार्ट्स ऑफ वाटर, ठीक है, बेसिक सी बात थी। अब इसका और इसका जो हमारा पीपीएम का क्या कन्वर्जन है वो हम लोग आगे देखेंगे। फिलहाल आपको मैं दो यूनिट्स और जल्दी जल्दी बता देता हूं। एक है हमारा फ्रेंच डिग्री, जैसे हमने डिग्री क्लर्क देखा ऐसे ही फ्रेंच डिग्री भी होता है। इसके अंदर सिंपल सा कहा गया है कि डिग्री फ्रेंच को या फ्रेंच डिग्री को इस तरह से कहा गया है कि parts of calcium equivalent, parts of calcium equivalent मतलब पार्ट्स बोल देता हूं मैं, parts of C A C O three divided by per lakh या टेन की power five parts of water.
इस तरह से इसको डिफाइन किया गया है, ठीक है, समझिएगा। हमने पीपीएम को किस तरह से डिफाइन किया था, पार्ट्स पर मिलियन, यहां पर पार्ट्स पर लेक बोल दो या पर टेन की पावर फाइव बोल दो। तो डिग्री फ्रेंच समझ में आ गया होगा कि degree French is equals to one part of calcium carbonate पर टेन टेन थाउजेंड नहीं, एक लेक बोल दो या टेन की पावर फाइव पार्ट्स ऑफ वाटर, ठीक है, छोड़ो, जस्ट इतना ध्यान रखना है। जो मेन इंपॉर्टेंट है वो लास्ट में मिलेगा आपको, ठीक है, कन्वर्जन। पांचवा है milli equivalents per litre, that is यहां पर मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर है, मतलब मैं कह सकता हूं कि milli equivalents of hardness per litre of water, ठीक है, एक लीटर ऑफ वाटर के अंदर कितने मिली इक्विवेलेंट की hardness प्रेजेंट है, या कितने milli equivalent calcium carbonate present है, सिंपल सा, ठीक है। तो यहां पर one milli equivalent per litre is equals to हम कह सकते हैं कि 50 milligram of calcium carbonate equivalent per litre. मतलब कोई बोलता है कि एक मिली इक्विवेलेंट पर लीटर को क्या बोलेंगे, तो आप बोल देना 50 मिलीग्राम ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट एक लीटर के अंदर, वन लीटर वाटर के अंदर, सिंपल सा, समझ गए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये पांच यूनिट्स थी जो कि मैंने आपको बताई। कौन कौन सी पांच यूनिट्स थी जल्दी से एक बार बता देता हूं। पार्ट्स पर मिलियन, और फिर बात करी हमने मिलीग्राम पर लीटर जो कि पार्ट्स पर मिलियन और मिलीग्राम पर लीटर बराबर होता है। देन फिर हमने बात करी क्लर्क डिग्री की, ठीक है। देन फिर हमने बात करी फ्रेंच डिग्री की, और देन हमने बात करी मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर की। अब फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए वो ये है, तो इस रिलेशन को आपको याद रख लेना है। क्या करना है, याद करना है, रिमेंबर, ठीक है। इसमें भी ज्यादातर जो यूज होगा आपका फर्स्ट वाला ही होने वाला है। देखो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं, देन उसके बाद आप इसको स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर आप इसको एक्सेस कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से कि एक पीपीएम बराबर होता है एक मिलीग्राम पर लीटर। ये तो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। अब ध्यान दीजिएगा, आपको एग्जाम में कभी-कभी ये दे देगा कि hardness वन फ़ारेनहाइट है, तो आपको ध्यान में रखना है कि इसको आपको पीपीएम में कन्वर्ट करना है। तो one ppm is equals to zero point one Fahrenheit होता है। ऐसे ही one ppm is equals to zero point zero seven degree आपका क्लर्क हो जाएगा, या फिर one ppm is equals to zero point zero two milligram equivalent per litre होता है। देखो एग्जाम में आपको क्या दिया रहेगा, गिवन रहेगा, गिवन दे देगा आपको पीपीएम में। क्वेश्चन कैसा आएगा वो मैं आपको बताऊंगा। बोलेगा आपको आंसर रिपोर्ट करना है, आंसर इन डिग्री क्लर्क, तो आपको ये कन्वर्जन आना चाहिए कि मानो आपका एक पीपीएम आंसर आया, ठीक है, आपका एक पीपीएम आया, आपको डिग्री क्लर्क में रिप्रेजेंट करना है, तो आपका जो एक है उसको आपको 0.07 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके आपको पूरा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। अगर आपका मानो एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, आपसे बोला कि आपका फाइनल आंसर जो आ रहा है वो मेरा मानो 50 आया, 50 पीपीएम आया, लेकिन एग्जामिनर ने बोला कि आपको किसमें रिपोर्ट करना है, आपको रिपोर्ट करना है फ्रेंड्स फ्रेंच में, डिग्री फ्रेंच में रिपोर्ट करो। तो यहाँ पर इसमें केस में कैसा हो जाएगा आपका कि आपका 50 ppm आया और आप जानते हैं कि एक ppm बराबर कितना होता है, 0.1 फ्रेंच होता है। तो आपको क्या करना है, 50 इंटू 0.1 करेंगे तो यहाँ से 5 डिग्री फ्रेंच आपका आंसर होगा। ये अगर आप करेंगे तो फुल मार्क्स मिलेगा। इसलिए आपको ये टेबल याद रखना जरूरी है और पूरे भी, पूरे को भी याद करने की जरूरत नहीं है। फर्स्ट वाली ये चीजें आपको ध्यान में रख लेना है, इसमें से ही ज्यादातर क्वेश्चंस बनेंगे। टीचर इतना नीचे नहीं जाएगा, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं करेगा, बट फिर भी फॉर द सेफर साइड अगर आपको ये याद हो गया तो बाकी आप कर-, निकाल लेंगे इधर उधर करके, ठीक है। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से hardness की जो यूनिट थी वो आपको काफी अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम कुछ और इंटरेस्टिंग से टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे और इस हमारे सब्जेक्ट को, टॉपिक को आगे बढ़ाते रहेंगे। तो उन वीडियोस को भी आप जरूर देखें और अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो उसको भी जरूर देखें। लिंक आपको प्लेलिस्ट के डिस्क्रिप्शन में दी गई है और नोट्स को हमारी वेबसाइट से एक्सेस कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Next video जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें।